नमस्कार, वायरल फैक्ट और यहाँ पे आपको मिलता है पाकिस्तानी मीडिया की तरफ से बहुत सारा एंटरटेनमेंट। दोस्तों एंटरटेनमेंट इसीलिए क्योंकि पाकिस्तानी मीडिया में अगर कुछ भी डिस्कशन हो रहा हो हमारे लिए तो ये एंटरटेनमेंट ही होता है। कभी ये भारत की तारीफ करने पे मजबूर हो जाते हैं तो कभी कुछ भी बकवास करते हैं, लेकिन कुछ भी हो हमें बड़ा मजा आता है। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं।
इधर कोई ट्रू इस्लामिक डिफेंडर साहब हैं, तो चलें जी इनसे बात करते हैं, क्या डिफेंस Islam का करेंगे ये, फिर हम भी देखते हैं। हेलो हेलो, हाँ जी जनाब, क्या हाल चाल है जी आपके?
हेलो। हेलो। हेलो, आवाज आ रही है?
हाँ जी आवाज़ आ रही है जी आवाज़, क्या हाल है जी आपके?
जी मैं सही हूँ, आप सुनाए कैसे हैं?
बस जी ठीक ठाक, आप सुनाएं। तो
अच्छा, मैं आपके मैं आपको सुन रहा हूँ तो मुझे बहुत दुख हुआ है, आप किस तरीके से अटैक पे अटैक करी जा रहे हो Islam पे।
हाँ जी।
आपको पता है कि ये कैसा Religion है, इसमें कितना पीस है? पता है आपको किसी बात का? अब बिला वजह अटैक पे अटैक करी जा रहे हो, अब कोई रोकता भी नहीं है।
मुझे तो पता है Islam में तो बहुत ज्यादा पीस है, मैं तो आपसे डिसएग्री नहीं करता इस बात।
हाँ।
इतने पीस है कि ओवरफ्लो है हमारी दुनिया।
नहीं, क्या मसला क्या है? मसला क्या है? मुझे अब मुझे मसला बताओ, आपको मसला क्या है? आप ऐसे क्यों कर रहे हो?
नहीं, आपको आप ऐसे, मैं क्यों ऐसे कर रहा हूँ? आप मुझे बताएं कि मैंने कहाँ गलती की है, मुझे बताएं जरा।
आप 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 इतनी वो करते हो कि ए, Islam में ये है, माइनॉरिटीज के हकूक नहीं। क्या Pakistan में माइनॉरिटीज के हकूक नहीं है? क्या आप आप कहते हो कि क्रिश्चियन क्या जुल्म होता है?
अच्छा मुझे बताएं Pakistan में माइनॉरिटी का क्या हकूक है, मुझे बताएं, आपको पता है Pakistan में माइनॉरिटीज के क्या हकूक हैं, मुझे बताएं Pakistan ने क्या माइनॉरिटी को हकूक दिए?
रह रह नहीं रहे वो। यही यही हकूक है कि उनको रहने को एक मुल्क मिला हुआ है, वो रह रहे हैं।
अच्छा।
india में क्या हो रहा है मुसलमानों के साथ, वो आपको नजर नहीं आता?
अच्छा, तो मुझे, मुझे ये बताएं कि मुझे ये बताएं कि Pakistan में मुझे, मैं इस बात के ऊपर, इस बात का ये जवाब है कि जी अगर india वाले अपनी माइनॉरिटीज को मारेंगे तो आप भी मारेंगे उनको, हैं?
फलस्तीन में क्या हो रहा है, वो नजर नहीं आता? नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन किसने मारा है?
नहीं, तो आप फिर क्या कह रहे हैं?
अच्छा।
फिर आप क्या कह रहे हैं? यानी आप मुझे इस बात की ये दलील दे रहे हैं कि india क्या कर रहा है, फलस्तीन में क्या हो रहा है।
हाँ।
भाई तुम Pakistan की बात करो ना, अपनी बात india की क्यों कर रहे हो?
हम्म। नहीं, लेकिन ले, लेकिन लेकिन क्या है, मतलब किसने Pakistan में किसने किया?
अपनी करो ना। अपनी तो india वाले, india वाले जो कर रहे हैं उनकी, उनकी बात अलग है, आप Pakistan की बात करो ना।
हाँ।
अभी ये एक मंदिर बनाने की बात आई है तो इधर आप लोगों के ईमान खतरे में, Islam खतरे में पड़ गया।
हाँ। नहीं, लेकिन लेकिन उनके पास, हिंदुओं के पास ऑलरेडी दो मंदिर हैं इस्लामाबाद में, जरूरत क्या तीसरे मंदिर?
कौन से दो मंदिर हैं, किसने कहा है? मैं इस्लामाबाद, आप इस्लामाबाद कभी गए हो जिंदगी में?
दो दफा गया हूँ।
अच्छा, दो दफा गए हो। मैं पूरी जिंदगी इस्लामाबाद में रहा हूँ, ठीक है, मैं पैदा भी इस्लामाबाद में ही हुआ।
हाँ। हाँ।
दो मंदिर कौन से हैं, किधर हैं? इस्लामाबाद के सेक्टर्स पता है कितने हैं?
नहीं।
तो जब इस्लामाबाद के सेक्टर्स नहीं पता तो आके आप Islam पे मुझसे बात करोगे। पहले जरा अपने कैपिटल को तो देख लो कि कहाँ पे है और कितने उसके कैपिटल कितने उसके सेक्टर्स हैं, हैं? असेंबली किधर है और किधर नहीं है।
हुँ।
पता आपको किसी चीज का भी नहीं है, आप मुझे कह रहे हैं कि मैं Islam को कुछ ना कहूँ, हैं?
अच्छा। नहीं, आप हर वक़्त नहीं कहते जो
बात यह बात फैक्ट्स एंड फिगर्स पे होती है, बात इस तरह नहीं होती कि हाँ जी आप Islam के ऊपर क्यों तनकीद कर रहे हैं, आप इधर मुझे धमकाने आए हैं कि मैं Islam पे तनकीद ना करूं, क्यों ना करूं?
नहीं। नहीं, नहीं, मैं नहीं, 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 मैं ऐसी बात कर
आप मुझे डराने आए हैं? नहीं नहीं तो फिर क्या करने आए हैं? यानी आप आए हैं, पहले आपने बड़े धौंस से बात की, हाँ जी आप Islam पे इतनी तनकीद क्यों करते हैं? तो यार क्यों ना करें Islam पे तनकीद? आप Pakistan में करने देते हो तो सोशल मीडिया पे करेंगे, फिर सोशल मीडिया पे नहीं करने दोगे तो कोई और मीडियम होगा, कहीं ना कहीं तो Islam का सच खुलेगा ना, वही तो होगा ना। ठीक है, जाकिर नाइक इतने अरसे से Pakistan में बैठा क्रिश्चियंस के खिलाफ, हिंदुओं के खिलाफ जो मर्जी बातें कर रहा था, उसको तो आपने कभी नहीं कहा कि हाँ भाई आप क्यों करते हो Christianity के खिलाफ बात।
अच्छा। अच्छा, चलो चलो।
उसको राइट था तो मुझे नहीं है, क्यों नहीं है मुझे बताएं।
चल क्या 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 पूछा?
बताएं कि जाकिर नाइक को हिंदुइज्म पे या Christianity पे तनकीद करने की इजाजत थी तो मुझे Islam पे क्यों नहीं है? यहाँ तो अभी आप कहें कि जाकिर नाइक जो है वो उसको Islam Christianity पे या हिंदुइज्म पे तनकीद करने की इजाजत नहीं देते हम, तो आपने कभी उसको कंडेम किया है जो आप मुझे कंडेम करने आ गए हैं?
हाँ। हुँ।
मुझे आप सबक पढ़ाने आ गए हैं।
लेक लेकिन उसने
कभी जाकिर नाइक को भी एक ईमेल करें कि वो Christianity पे या हिंदुइज्म पे तनकीद ना करे।
लेकिन उसने उसने कभी किसी को गाली नहीं दी अ, मतलब किसी इंडियन हिंदू नहीं, लेकिन आपके फॉलोवर्स देते हैं गालियाँ।
क्या मैंने गाली दी है? मैंने कौन सी गाली दी है मुझे बताएं? मैंने गाली दी है? नहीं तो मेरे वो तो उसके फॉलोअर्स भी देते हैं, मुसलमानों से ज्यादा कौन गालियां देता है?
आपके फॉलोवर्स दे
मुझे तो सारे ये मेरे कमेंट्स में इधर आप देखें नीचे मेरी वीडियोस के, मुझे सारे मुसलमान ही गालियां देते हैं। वो जाकिर नाइक के फॉलोअर्स, तारिक जमील के फॉलोअर्स, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फॉलोअर्स मुझे गालियां देते हैं। ठीक है, तो अगर आप मेरे फॉलोअर्स को अकाउंटेबल ठहरा रहे हैं तो पहले जरा फिर मैं रसूल Allah को भी अकाउंटेबल ठहरा सकता हूँ कि मुझे उसके फॉलोअर गालियां देते हैं। ठीक है,
देखो, मैं मैं मे मेरे मुताबिक पीस होना चाहिए दुनिया के अंदर, लेकिन ये तरीका नहीं है कि आप किसी को हर्ट कर रहे हैं दिली तरीके से।
नहीं तरीका सिर्फ तब नहीं होता जब बारी Islam की आती है। वैसे जब तक जब तक मुसलमान किसी को जूतियां मारते रहते हैं, जब तक मुसलमान कहते हैं कि हिंदू इतने बुरे हैं, यहूदी इतने बुरे हैं, Quran में तो खुद लिखा है यहूदियों और ईसाइयों के बारे में और बुत परस्तों के बारे में तो सीधा लिखा है कि इनको मार दो। ऐसी नफरत तो मैंने तो कभी कहा ही नहीं किसी मुसलमान को मार दो।
ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है ये out of context
out of context नहीं है। देखें Islam का कॉन्टेक्स्ट आप मुझे ना समझाएं, आपने शायद जितना भी Islam पढ़ा होगा ना वो स्कूल में ही पढ़ा होगा जो इस्लामियात पढ़ाई जाती है, मैंने उसके अलावा भी पढ़ा।
इस्लामियात में पढ़ा।
ठीक है, अच्छा आपने स्कूल में भी इस्लामियात नहीं पढ़ी?
नहीं, इस्लामियत में पढ़ा मैंने।
नहीं, आपने नहीं पढ़ी स्कूल में इस्लामियात?
पढ़ी है, इस्लामियत में पढ़ी।
अच्छा पढ़ी है, तो फिर आपको ये पता होना चाहिए ना कि Quran में ये लिखा है कि यहूदी और ईसाई तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते।
नहीं।
लिखा है ना? नहीं लिखा? यार Quran फिर पढ़े ना आप पहले, कम से कम तर्जुमे से Quran पढ़ लें और फिर मुझसे बात करें, ठीक है?
Quran में ये लिखा है कि आप एक भी इंसान को दुख देते हो तो आप इंसानियत को दुख देते हो, एक इंसान का कत्ल करते हो तो इंसान
नहीं नहीं तो नहीं तो क्या ये नहीं लिखा क्या ये नहीं लिखा कि यहूदी और ईसाई तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते?
ये क्या पता आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं।
इसका मतलब आपने Quran पढ़ा ही नहीं है। आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट नहीं, आयत का तर्जुमा एग्जैक्टली यही है कि यहूदी और ईसाई तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, यहूदो नसारा तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते। इसका मतलब है आपने Quran भी नहीं पढ़ा। यार अफसोस की बात है, कम से कम अपनी किताब तो पढ़ लें पूरी, ठीक है? फिर मतलब फिर चलें आप बुखारी पे बात करते तो मैं कहता यार ठीक है आपको बुखारी का नहीं पता, मैं थोड़ी सी को बात करता, मगर मसला ये है कि आपने तो Quran भी तर्जुमे से नहीं पढ़ा। तो यार कोशिश करें कि इसको तर्जुमे से एटलीस्ट एक दफा पढ़ जरूर लें, ठीक है?
ओके। ओके, गालिब भाई एज़ अ मैं मैं आपकी बड़ी रिस्पेक्ट कर दूँगा, आपको नॉलेज है। मैं नहीं आप
अरे यार अब आप रिस्पेक्ट करने लगे हैं, पहले तो आप रिस्पेक्ट नहीं कर रहे थे, और आप ना भी करें रिस्पेक्ट तो कोई मसला नहीं है यार, फर्क नहीं पड़ता।
मैं नहीं, नहीं, मैं मु- मुझे मुझे झूठ बोलने की क्या ज़रूरत है?
ना करें रिस्पेक्ट।
अगर मैं नहीं करता तो मैं कहूँगा मैं नहीं करता।
मैं किसी से भी डंडे के जोर पे रिस्पेक्ट डिमांड नहीं करता, ठीक है?
नहीं।
मैं मजहबों के पेशवाओं की इस सुन्नत पे अमल नहीं करता कि वो डंडे के जोर पे कहते हैं कि रिस्पेक्ट डिमांड करते हैं, फिर ये कहते हैं कि अगर कोई हमें कुछ थोड़ा बहुत भी कुछ कह दे तो उसके लिए 295 सी का कानून है, सर तन से जुदा के नारे हैं, ठीक है?
हुँ।
मैं इस चीज में बिलीव नहीं करता। मुझे आप गाली भी देंगे ना, मैं आपकी गाली का जवाब नहीं दूंगा, ठीक है? तो आप ना करें मेरी रिस्पेक्ट, ठीक है, मगर जो चीजें मैं कहता हूं ना उन पे कभी ठंडे दिमाग से सोचें।
नहीं।
सबसे पहला आपका टास्क है कि एटलीस्ट Quran तर्जुमे से पढ़ें, ठीक है?
लेकिन ओके सही है, मैं आपकी बात मानता हूँ, लेकिन
तो आप मुझे ना कहें गालिब भाई, कुछ भी ना कहें, कुछ ना कहें, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता इस बात से। मैं इन बातों से ऑफेंड नहीं होता छोटी छोटी बातों से। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आप Quran तर्जुमे से पढ़ें, ठीक है?
मैं ये
सूरह निसा ही कम से कम आप तर्जुमे से पढ़ लेना तो आपको Quran Islam की आधी हकीकत समझ आ जाएगी।
आपको अच्छा अच्छा पता है कि Pakistan में कोई भी तर्जुमे से Quran नहीं पढ़ता। आपको अच्छी तरह पता
तो यार मैंने तो पढ़ा था, मैंने तो पढ़ा था भाई नौवीं दसवीं में Quran, सूरह तौबा, सूरह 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 इब्राहिम, सॉरी सूरह अहज़ाब, सूरह यासीन, कौन कितनी सूरतें कितनी सूरतें हैं जिनका तर्जुमा जबरदस्ती आपको नौवीं दसवीं में पढ़ाया जाता है।
सूरत अनफ़ाल सूरत अनफ़ाल भी
बार अब तो ग्यारहवीं बारहवीं में पढ़ाया जाता है, अब तो बीएससी लेवल पे भी पढ़ाया जा रहा है। तो यार फिर आप मुझे कहते हैं Quran तर्जुमे से नहीं पढ़ा।
लेकिन लेकिन हुँ, लेकिन लोग नहीं पढ़ते।
कम से कम छह सात तो सूरतें ऐसी हैं जो आपने पढ़ी होंगी।
मतलब आपकी बातें सुन के इंप्रेशन लगता है, मतलब एक बंदा दूसरा आपकी बात सुने वो ऐसा लगेगा Pakistan में हर कोई बंदा पागल है, Pakistan में हर कोई बंदा ही अ, मा- मारना चाहता है दूसरे को, जबकि ऐसा नहीं है।
यार है पागल, यार हैं पागल। बात यह है कि अगर मैं किसी पाकिस्तानी के हाथ चढ़ जाऊं, एक जगह पांच पाकिस्तानी खड़े हों और मैं उनके पास चला जाऊं, यकीन करें उनमें से शायद तीन मुझे मार दें।
I am sure नहीं, वो तो हर मुआशरे में होता है ना, आप किसी मुआशरे में देखा, आप इंडियन मुआशरे हाँ।
नहीं, हर माशरे में नहीं होता ना। इधर मैं हिंदुओं की करता हूँ ना, या हिंदुओं की मैं करता हूँ ना, मैं राम को भी बातें करता हूँ, मैं जात पात पे भी बात कर रहा हूँ, अभी मैं अंबेडकर की बात करूंगा दो चार दिन बाद, ये मुझे मारने की धमकियां नहीं देंगे कोई भी।
हाँ। हाँ।
ये मुझे ये कहेंगे तुम्हें हिंदुइज्म समझ नहीं आता, तुम्हें नहीं पता, मगर मारने की धमकी कोई नहीं देगा। मारने की धमकियां हमें तो रोज मिलती हैं, इनबॉक्स में आती हैं, ईमेल पे आती
तो जो आपको मारने की धमकी देता है वो फॉलो ही नहीं कर रहा असल Islam को, Islam तो ये कहता ही नहीं मारने को।
कोई तो असल Islam को फॉलो कर रहा है,
नहीं, असल Islam ये कहता है कि आप एक भी बंदे को कत्ल करोगे, आपने पूरे इंसान को कत्ल किया। ये ये पीस सिखाता है Islam.
यार असल असल Islam ये भी कहता है कि तुम्हें जहाँ भी काफिर मिले उनको मारो।
लेकिन ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, उस वक़्त इस उस ज़माने में जंग की बात हो रही थी।
वो भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, वो भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है। वो उन मुसलमान वो उन गैर मुस्लिमों की बात हो रही थी जिनके बारे में उम्मीद थी कि वो Islam कबूल कर लेंगे।
अच्छा ओके, सेकंड पॉइंट आप ह डिस्कस ये करते हैं कि कोई खुदा नहीं है। ओके, तो आपको किसने बनाया? कहाँ से आप आ गए? आप ये कहते हैं ओके मैं Islam की बात करता हूँ, दूसरे लोगों को ये बता रहे हैं, कोई खुदा नहीं है। अ अ, ना एक खुदा तो दूर की बात, कोई खुदा ही नहीं है, तो आप कहाँ से आ गए दुनिया में? आपको किसने बनाया?
अच्छा, यानी मुझे किसने बनाया?
जी।
यार मेरे माँ-बाप ने सेक्स किया मैं पैदा हो गया, उनके माँ-बाप ने किया था वो पैदा हो गए थे, उनसे पिछलों ने किया था वो पैदा हो गए थे।
ओके।
तो आखिर में तो क्रिएटर सेक्स हुआ ना।
ओके, नहीं तो फिर पहला बंदा कौन-सा था?
गॉड तो ना हुआ ना। तो भाई सेक्स ना होता तो ख ना पैदा होता कोई, ठीक है?
पहला बंदा भी तो कोई होगा ना? अ, ग़ालिब भाई आपको मेरी बात क्वेश्चन समझ आ गया?
माँ-बाप का मुझे आप ये बता रहे हैं और मैं आपको बताता हूँ, आप कहते हैं आपको किसने पैदा किया?
आप मज़ाक उड़ा रहे हैं।
आपके माँ-बाप ने सेक्स किया तो आप पैदा हुए, हाँ या नहीं?
हाँ। हाँ, बिल्कुल एग्री। मे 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 उन मेरे नाना-नानी ने किया तो मेरी माँ पैदा
बस ठीक है, फिर आप सेक्स की वजह से पैदा हुए, आपके पैदा होने की मेन वजह सेक्स है। अब आपका बाप अगर सेक्स के बगैर पैदा हुआ है तो मुझे बताएँ, या आपकी माँ सेक्स के बगैर या आपका कोई पिछला कोई 10,000 साल पहले जो परदादा रहता था, वो सेक्स के बगैर पैदा हुआ है तो मुझे बताएँ।
ओके। नहीं, नहीं, सेक्स सेक्स से सब पैदा हुई हैं। सब सेक्स से पैदा हुई हैं। आप मेरा क्वेश्चन नहीं सम मैं ये कह रहा हूँ कि पहला बंदा कैसे पैदा हुआ?
सब सेक्स से पैदा हुए हैं तो फिर मसला ये है कि वो सेक्स Allah तो नहीं कर रहा था, वो तो मेरे माँ-बाप कर रहे थे ना, तो मैं फिर Allah को क्रेडिट क्यों दूँ उसका?
तो पहला बंदा कैसे आ गया? ये अपनी बता रहे।
<laughs> वो सेक्स तो मेरे माँ-बाप कर रहे थे ना, तो मैं Allah को क्यों उस सेक्स का क्रेडिट दूँ? मैं उनको देता हूँ।
Allah ताला ने Allah ने ये
आपके माँ-बाप जो सेक्स कर रहे थे उसका क्रेडिट मैं उनको देता हूँ, Allah को क्यों दूँ? Allah कर अगर Allah कर रहा था तो फिर मैं मान लेता हूँ कि Allah ने आपको पैदा किया।
Allah ने ये जीन्स में डाला कंप्यूटर प्रोग्राम के
अगर आपके माँ-बाप कर रहे थे तो फिर माने कि वो उन्होंने पैदा किया।
हाँ, तो मैं एग्री तो कर रहा हूँ उस बात से लेकिन उनको उनको हैस
जो दर्द हो रही थी, आप पैदा हो रहे थे, तो जो दर्द हो रही थी वो आपकी माँ को हो रही थी कि Allah को हो रही थी? बताएँ मुझे।
देख किस तरह की बातें कर रहे हैं अब ये मुहज़्ज़ब गुफ्तगू है।
नहीं, नहीं, ठहरें, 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 ठहरें। जो दर्द हो रही थी, जब आप पैदा हो रहे थे, वो आपकी माँ को हो रही थी कि Allah को हो रही थी?
हमें मुहज़्ज़ब मैं मुहज़्ज़ब गुफ्तगू है। ये मुहज़्ज़ब गुफ्तगू कर रहे हैं आप। अब यहाँ कितने लोग सुन रहे होंगे?
नहीं, गैर मुहज़्ज़ब यार मैंने कोई ऐसी बात की है जो गैर मुहज़्ज़ब के कैटेगरी में आ रही है? मैं तो सच की बात कर रहा हूँ, झूठ को बोला हो तो बात करें, ठीक है?
मैं मैं तो एग्री कर रहा हूँ आपसे, मैं तो कह ही रहा ये
देखिए जो दर्द मेरी माँ को जब मुझे पैदा कर रही थी देखिए मैं आपकी माँ की नहीं करता, अपनी कर लेता हूँ। मेरी माँ को जो दर्द हो रहा था मुझे पैदा करते हुए, वो उसको हो रहा था, वो Allah को नहीं हो रहा था। मैं मुझे पैदा करने के लिए दर्द मेरी माँ ने बर्दाश्त की थी, तो मैं उसका क्रेडिट Allah को क्यों दूँ? मुझे बताएँ ना आप। मैं तो नहीं देता, मैं तो अपनी माँ को ही दूँगा, उसने मुझे पैदा किया, ठीक है? और आपकी माँ को भी दूँगा, आपकी माँ की मैं बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ और कभी किसी की माँ को मैं बुरा कहने का सोच भी नहीं सकता।
ओके।
ठीक है?
नहीं, नहीं, ग़ालिब भाई मेरी बात का जवाब दें, आप बात नहीं वहाँ नहीं आ रहे जो मैं कह रहा हूँ।
तो ये बात है।
मैं आपकी बात सुननी है। मुझे आप ये बताएँ कि पह पहला बंदा पहला कहाँ से आया?
यार आप भी वहाँ से आ रहे हैं जहाँ मैं कह रहा हूँ। नहीं, आप आपसे ये पूछा है अभी कि भाई दर्द किसको हुआ जब आप पैदा हुए?
ओके, अम्मी को हुआ, सही है। अम्मी को हुआ, सही है।
अम्मी को हुआ था, बस फिर ठीक है फिर अम्मी आपकी अम्मी को सलाम है कि आपके लिए दर्द लिया और आपको पैदा किया।
ब- तो आप देखिए, अब आप पॉइंट पे नहीं आ रहे, आप आप पॉइंट पे नहीं आ रहे, आप घूमी जा रहे हैं।
तो यार मैं तो आया हूँ पॉइंट पे, आप नहीं आ रहे।
मैं आपको कह रहा हूँ कि पहला बंदा कहाँ से आया, मुझे इसका जवाब दे दें आप। आपको आपके पास जवाब नहीं है।
मुझे आप बता दें पहला बंदा कहाँ से आया?
अब आप कहेंगे कि आम, मेरे मुताबिक तो आ- आदम अलैहिस्सलाम आए, लेकिन आप ये कहेंगे अब के एवोल्यूशन हुई, ये हुआ। हम मुस, मुस्लिम मुस्लिम ऐसा बिलीव नहीं करते। हम बिलीव करते हैं कि पहले आ-
नहीं, आदम अलैहिस्सलाम को किसने देखा था? मैंने तो नहीं देखा। रसूल Allah ने आदम अलैहिस्सलाम को देखा था?
नहीं, लेकिन उनको इस ये वही में बताया गया।
इब्राहिम ने देखा था? इब्राहिम ने देखा था?
नहीं नहीं, उनको वही में बताया गया ये।
नूह ने नूह ने देखा था? नूह ने देखा था?
लेकिन उनको वही में बताया गया।
नहीं तो वही हमें क्या पता वही आई भी थी कि नहीं? वही का सबूत क्या है?
उनको अ, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते
मुझे भी वही आई, मुझे बताया कि आदम अलैहिस्सलाम नहीं एग्जिस्ट करते थे, मुझे भी आई है वही। चलें बताएं अब। अभी जिब्राइल मुझसे बातें कर रहा है, ठीक है? ये मेरे देखें अभी ये इतने बंदे देख रहे हैं ये सारे, अब कोई गवाही दें जी इधर बताएं मुझे कि वाकई आप मानते हैं मुझ पे वही आती है या नहीं आती? चैट में कोई बंदा मुझे
और आप अब आप वही का मजाक उड़ा रहे हैं।
यार <laughs> मतलब आप खुद वही की तरफ गए हैं, मैं तो वही की तरफ जा ही नहीं रहा था।
और ये
मैं तो इस बात पे एंड कर रहा था कि मेरी माँ ने तकलीफ लेके मुझे नौ महीने पाल के पैदा किया, उसका क्रेडिट मैं Allah को क्यों दूं? ठीक है, बात तो ये है, समझ गए मेरी बात?
मैं पहले पहला बंदा कहाँ से आया इसका मुझसे आप सवाल पूछने, आप बताएं पहला बंदा कहाँ से आया।
आप मुझे बताएं ना पहला बंदा कैसे बना, ये बताएं मुझे।
मैं अ, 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 Allah अ, Allah ने कहा जिब्राइल को कि अ, मट्टी लाओ। उन्होंने मट्टी लाई, उन्होंने मट्टी का पुतला बनाया, वहाँ उसमें फूक भर दी।
अच्छा। यार बहुत बुरे फंसे हो यार फिर आप। खुदा के बंदे, अब तारीख तबरी में लिखा है कि Allah मियाँ ने पहले भेजा जी जिब्राइल को मट्टी लाने के लिए, जिब्राइल बड़े ऊंचे ऊंचे पहाड़ों से मट्टी ले आए, ठीक है। फिर जब हाँ, Allah ताला ने भेजा शैतान को मिट्टी लेने के लिए।
हम्म,
शैतान का नाम जो है ना हारिस था, वो जो हमारा हारिस सुल्तान है ना, ये वही है मिट्टी लेने गया था, ठीक है, समझ गए आप, ठीक है। तो ये क्या था, ये मिट्टी लेने गया, ठीक है, और ये लेके आया हारिस सुल्तान। फिर आदम का Allah मियाँ ने पुतला बनाया।
हम्म।
फिर अब आपके जो तबरी साहब हैं, अल्लामा तबरी साहब, वही लिखते हैं कि शैतान जो था, ये जो आपका <laughs> हारिस सुल्तान था उर्फ शैतान, उसने क्या किया, वो आदम के मुंह से घुसा और आदम की तशरीफ से बाहर निकल गया। अब आप मुझे <laughs> बताएं कि यार ये कैसी कैसी बातें हैं, ठीक है। और आदम को Allah मियाँ ने मिट्टी से बनाया, इस बात का कोई सबूत है कि आदम मिट्टी से वाकई बना था? एवोल्यूशन का तो हर सबूत चाहिए मुझे, इस बात का कोई एक सबूत बता दें कि बना था मिट्टी से आदम। यार इससे ज्यादा एब्सर्ड बात कोई हो सकती है कि आदम मिट्टी से बनाया गया था, फिर वो सो गया, Allah आया, उसने उसका चीरा लगाया इधर, पसली बेचारे की पूछे बगैर बगैर इजाजत के पसली निकाली, उससे औरत बना दी है।
अब ना उस औरत से पूछा था कि इसकी पसली से बनाना है, ना उससे पूछा था कि तेरी पसली से औरत बना लो, हैं?
लेकिन
पूछा ही नहीं, बना दी, बताओ मुझे। तो यार ये सब फजूल बातें हैं, ठीक है। ये एक पुराना जो बाबुल या इराक के लोग जो पुराने थे, Islam और यहूदियत से बहुत पहले, उनका एक लेजेंड था, ये एक मिथ था जिसके अंदर जो देवता हैं वो इंसान को मिट्टी से बनाते हैं। ये यहूदियों ने पहले कॉपी किया, यहूदियों से आपने कॉपी किया, ठीक है। इंसान तो कब भी थे, इंसान तो आज से दो लाख साल पहले भी मौजूद थे, ठीक है। इंसान तो दो लाख साल पहले भी मौजूद थे। अब मुझे ये बताएं, Allah मियाँ ने आदम के बनाने का तो ठेका ले लिया, आदम था होमोसेपियन, तो निएंडरथल किसने बनाए थे वो भी तो बताओ ना। Quran में जिक्र है, बाइबल में है, किसी और जगह है?
नहीं, नहीं।
नहीं है ना।
लेकिन
क्यों नहीं? इसका मतलब ये है कि आपका खुदा जो असल इंसान कहाँ से आया इसके बारे में जीरो जानता है, ठीक है। वो कुछ नहीं जानता। उसको अगर कुछ पता होता तो वो ये बताता कि आज से दो लाख साल पहले भी तुम मौजूद थे, आज से दस लाख साल पहले भी तुम मौजूद थे, ठीक है। क्योंकि आप थे, आपके एंसेस्टर्स आज से दस लाख साल पहले भी थे, बीस लाख साल पहले भी थे, छह करोड़ पचास लाख साल पहले भी थे और छह सौ करोड़ साल पहले भी थे एंसेस्टर्स आपके, ठीक है।
ओ, ओके गालिब भाई,
वो इंसान जैसे नहीं थे मगर थे वो जरूर, चाहे वो कुछ भी थे, ठीक है।
आप ओके, मैं बोल सकता हूँ?
हाँ जी, हाँ जी, बोलें बोलें।
आप आप ये कह रहे हैं, सो ओके, मैं मैं डिफेंड नहीं कर रहा Islam को, ओके, जस्ट इसको दूसरी तरफ रख देते हैं। लेकिन अगर मैं आपकी बात सुनूं तो ओके Islam गलत है, तो क्या इस हिसाब से फिर Christianity भी गलत है, जुडाइज्म भी गलत है, सारे Religion दुनिया में गलत है।
हम्म, हम्म। हाँ गलत है, सब गलत है, सब गलत है, सब गलत है।
तो फिर मतलब मतलब देखें, अ- अगर आपने क्वांटम फिजिक्स पढ़ी हो तो आपको पता हो कि हिग्स बोसॉन पार्टिकल्स हैं, for example spooky action at a distance है, ये कैसे चीजें होती हैं? जितना आप क्वांटम मैकेनिक्स के अंदर इतना जाते हैं डिटेल में अंदर जाते जाते हैं, थिंग्स डिफिकल्ट होती जाती हैं। ये कौन कंट्रोल कर रहा है इन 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 सब की सब चीजों को? कैसे spooky action at a distance होता है? को, कौन कर रहा है ऐसा? क्यों डुअल नेचर ऑफ मैटर है? क्यों मैटर जब ऑब्जर्व करते हैं, जब हम मैटर को ऑब्जर्व करते हैं तो वो पार्टिकल नेचर करता है, जब ऑब्जर्व नहीं करते हैं तो लाइट नेचर हो जाता है। ऐसा कैसे हो जाता है? कैसे डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट जब ऑब्जर्व करते हैं डिफरेंट आता है, जब ऑब्जर्व नहीं, ये कैसे पता लगता है मैटर को कि मुझे कोई ऑब्जर्व कर रहा है कोई नहीं कर रहा? अ, मतलब ये चीजें आपको ज़हन में नहीं आती कि कौन इसे कंट्रोल कर सकता है? ये जब आप इस चीज को देख,
अच्छा, अगर ये मेरे चीज ज़हन में आती है तो इसका मतलब ये है कि इनको खुदा कंट्रोल करता होगा, या कोई फरिश्ता उसने लगाया होता होगा कि एटम को इधर से उसने एक बाजू से इधर से इलेक्ट्रॉन को पकड़ा है और इधर से न्यूक्लियस को दरमियान में रखा है और वो घुमा रहा है उनको, हैं?
हाँ, मतलब कोई तो है।
आप ये समझते हैं फिर?
क्योंकि अगर तो खुदा मतलब अगर तो खुदा ये सब कुछ नहीं कर रहा, फरिश्ते उसने नहीं लगाए इस बात पे, तो फिर उस खुदा का हमें कोई फायदा नहीं है ना।
हाँ।
मसला ये है कि ये आपका वो आर्ग्यूमेंट है जिसको कहते हैं कि I don't know therefore God, कि क्योंकि मुझे इसका जवाब नहीं पता इसलिए इसका जवाब खुदा है। मसला ये है कि आप ये क्यों नहीं मान लेते कि आपको नहीं पता? नहीं पता यार, ठीक है, हम डिस्कवर कर रहे हैं, आज नहीं पता तो आज से 300 साल बाद पता होगा, 300 नहीं तो 3000 साल बाद पता होगा, हो सकता है हमें कभी भी पता ना लगे। मगर इसका मतलब ये है कि जिस बात का आपको नहीं पता उसके जवाब में आप कोई ऐसी बात घड़ लें जो कि टोटली झूठ हो। देखें, बात यह है कि जिसका आपको नहीं पता और आप खुद से कोई बात घड़ लेते हैं उसके बारे में, या मैं आता हूं, मैं कोई बात कहता हूं और आप उसको मान लेते हैं, मैंने झूठ बोला आप उसको मान लेते हैं क्योंकि आपके पास उसकी कोई और रियल एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो चलो झूठी एक्सप्लेनेशन ही ले लें। ये ये वाली मेंटालिटी है कि आपके पास किसी बात की रियल एक्सप्लेनेशन, ट्रू एक्सप्लेनेशन नहीं है, इसलिए आप उसकी झूठी एक्सप्लेनेशन को एक्सेप्ट कर लेते हैं।
हम्म।
तो ये जो आपका है ना I don't know therefore God, ये बेसिकली सच के बजाय झूठ को इसलिए एक्सेप्ट कर लेने की बात है कि आपको पता नहीं है। आपको पता नहीं है तो अपनी ला इल्मी को, अपनी कम इल्मी को मान लें। आप मान लें कि आप जाहिल हैं, या आप मान लें कि आपको इस बात का पता नहीं है, आपको मजीद रिसर्च करने की जरूरत है, तो दैट वुड बी सफिशेंट। ठीक है, पढ़ना सीखें, चीजों को देखें। क्वांटम मैकेनिक्स मैंने भी पढ़ी है, मगर मैं तो हर वक्त ये नहीं सोचता कि ये खुदा ही कर रहा होगा। मुझे ये पता है कि हमें आज ये बातें नहीं पता, चलो कल को पता होंगी, हो सकता कभी ना पता हो, मगर इसका ये मतलब नहीं है कि यार अब जो है मैं ये कहूँ नहीं नहीं ये तो इसने नहीं किया तो जी अहूद मज़दा जो था, जो फारसियों का खुदा था, वो कर रहा है इसको कंट्रोल, या जूस कर रहा है उसको कंट्रोल, या फिर ईश्वर कर रहा है उसको कंट्रोल। मैं ये क्यों मान लूं कि Allah ही कर रहा है उसको कंट्रोल?
ले, लेकिन
देखें, अगर अनसर्टन है ना तो हर चीज में अनसर्टन हूं, जिस तरह मैं हूं, ठीक है, मैं हर चीज में अनसर्टन हूं, क्योंकि अगर मैं खुदा को नहीं मानता तो फिर मैं, अगर मैं इस बात के इम्कान को मानता हूं कि खुदा मौजूद होगा, तो फिर मैं, मुझे इस बात को भी मुकम्मल इम्कान देना है कि फिर ज़ूस भी खुदा हो सकता है, फिर जीसस क्राइस्ट वाकई खुदा का बेटा हो सकता है, फिर हनुमान भी वाकई जो है वो लंका ढा के आया होगा, ठीक है। फिर मैं ये भी मानूंगा कि थॉर और ओडेन और और एरीज और और न जाने हऊद मज़दा और ज़ोरास्टर और ये सब भी फिर सच्चे होंगे, ठीक है।
हम्म,
फिर आप सिर्फ Allah को सच्चा क्यों मान रहे हैं? तो ये बात समझें, अनसर्टेनिटी आपके किसी चीज पे ईमान रख लेने से अनसर्टेनिटी खत्म नहीं होती, सिर्फ सवाल खत्म होता है।
नहीं, सही है। मैं सॉरी, मैं ये नहीं कह रहा कि Islam ही सच है, मैं इसको इसको डिस्कशन को छोड़ दिया, मैं सिर्फ गॉड के ऊपर बात कर रहा हूँ। अब आप देखिए, एक फिफ- आपको फिबोनाची सीक्वेंस का पता है?
तो मैं भी सिर्फ गॉड पे ही बात कर रहा हूँ। किस सीक्वेंस का?
फिबोनाची सीक्वेंस।
बिल्कुल जी, मुझे पता है, आप बताएं।
ये हाँ, तो अब देखिए ये कैसे हर मतलब पौधा, ये जो सूरजमुखी का पौधा होता है या अ, हमारी ह्यूमन फेस है या हमारी जो बॉडी कंपोजिशन है।
आप फिबोनाची सीक्वेंस भी डिस्कस कर लेंगे तो बात तो उधर की उधर ही रहेगी ना, कि जिस चीज का आपको जवाब नहीं पता उसे आप खुदा के मत्थे लगा देते हैं।
लेकिन हाँ, लेकिन लेकिन देखें देखें खालिद भाई, एक मैं चीज बनाता हूँ, एक परफेक्शन से मैं बनाता हूँ, मतलब एक इतनी परफेक्ट दुनिया है कि एक हर चीज में एक रिदम है, हर चीज में एक पैटर्न है। क्यों हर चीज, हेलो,
हाँ जी, हाँ जी, आवाज आवाज आ रही है, आप बात करें।
क्यों क्यों हर चीज में एक पैटर्न है? इस मतलब एक एक ह्यूमन साइकी क्या कहती है? अगर एक बंदा जो आप छोड़ दे Islam को, Christianity को, सबको छोड़ दे, मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ, एक हर चीज में एक पैटर्न है, एक नजर आ रहा है कि हर चीज, फॉर एग्जाम्पल आप आप अपने प्लानिटरी सिस्टम से देखें, अर्थ जिस तरह घूम रही है सूरज के इर्द गिर्द, या हमारा पूरा सोलर सिस्टम गैलेक्सी के गैलेक्सी में घूम रहा है, फिर गैलेक्सीज आपस में इंटरगैलेक्टिक स्पेस है, इसके अलावा आप अपने डीएनए तक आ जाए, मतलब हर चीज में एक पैटर्न है। क्यों सारी की सारी चीजें ऐसे पैटर्न से चल रही हैं? एक जब हम जब हम चीजों को देखते हैं तो हमें लगता है ओके मे बी ये फेक स्टोरीज हैं, ये कु- Quran में या कोई दूसरे में, लेकिन जब आप इन चीजों को देखते हैं आपको लगता है यार there is someone who is behind all of these things, there is someone who is who is controlling these things. वो बेशक वो वो गॉड हो
यार मान लेते हैं, चलो जी, there is someone who is controlling these things, अब साबित करो कि वो आपका Allah है। कौन साबित करेगा?
ना। ये
वो तो कोई भी नहीं साबित करता। चलो मान लेते हैं खुदा है कि कोई क्रिएटर है, मुझे ये बताएं कि उसको मेरे इस्तिंजा करने के तरीके में इतना इंटरेस्ट क्यों है, उसको मेरे खतने में इतना इंटरेस्ट क्यों है, उसको मैं सेक्स किससे करता हूं, कब करता हूं, कितनी बार करता हूं, किस तरीके से करता हूं, ऊपर मैं हूं कि नीचे मैं हूं, इसमें इंटरेस्ट क्यों है? ठीक है, उसको इसमें इंटरेस्ट क्यों है कि मैं अपनी तशरीफ को धो के क्यों नहीं निकला?
ये मुझे लग-
ठीक है, वो क्रिएटर है, वो इतना इंटेलिजेंट है ना, ठीक है, तो उसको इन छोटी छोटी बातों में, इन फजूल बातों में क्यों इंटरेस्ट है?
नहीं आप
उसको इस बात में क्यों इंटरेस्ट है कि मैं पोर्क खा रहा हूँ या नहीं खा रहा, मैं शराब पी रहा हूँ या नहीं पी रहा, मैं किसके साथ सेक्स करता हूँ, मैं किसके साथ सोता हूँ, मेरा नमाज के दौरान मेरी हवा तो नहीं निकल गई और मुझे दोबारा वजू तो करने की जरूरत नहीं है, मेरी नमाज तो नहीं कैंसिल कर देता मेरी हवा निकलने की वजह से। ठीक है, तो ये खुदा नहीं होता, ये इंसान होता है कि जी महफिल में किसी का किसी, किसी की हवा निकल गई तो ये बेअदबी तसव्वुर हो गया। ठीक है,
ये जो आप बातें कह रहे हैं ये बातें हैं लो कानून आइन।
तो यार यही तो मैं आपको बता रहा हूँ ना कि आपका गॉड कितना ट्रिवियल है, आपका गॉड कितना ट्रिवियल है, आपका गॉड कितना कितना छोटी छोटी बातें सोचने वाला है।
नहीं।
अगर वाकई वो इस यूनिवर्स का क्रिएटर हो ना, तो वो इतनी छोटी छोटी बातें ना सोचे। ठीक है, समझ गए? आपके खुदा ने ना तो कोई काम की बात बताई है इस यूनिवर्स के बारे में, जितनी भी बातें आप अभी कोट कर रहे हैं वो सब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी की Science की देन है।
ओके गालिब भाई।
ठीक है, वो इंसान का अपना नॉलेज है, उसके ऊपर किसी खुदा की छाप नहीं है जिसकी वजह से आप ये सोच रहे हैं कि कोई खुदा मौजूद होगा। ठीक है, ये बातें आपके गौर करने की हैं, मुझे इन बातों में कोई शक नहीं है, मेरी पोजीशन ओपन है, मुझे पता है अच्छे तरीके से कि मैंने क्या सोच रहे हैं क्या नहीं सोचना, मगर आपको सोचने की जरूरत है।
ये देखें कि एक खुदा जो ये ऐसी एक ज़मीन उसने बनाई है, अगर आप समझते हैं कि ज़मीन उसने बनाई है, ठीक है, ये ज़मीन के ऊपर जितना स्पेस है ना, जितना रहने के लिए इंसान की जगह है, इतनी स्पेस आपके पास मार्स पे भी है, और जितनी आपके पास कुल ज़मीन पे स्पेस है ना, उसके टू थर्ड्स आपके पास वीनस पे भी है।
हम्म।
और अगर आप जुपिटर के सारे चांद मिलाएं ना तो ज़मीन से चार गुना या पांच गुना ज्यादा स्पेस है, ठीक है, वो भी सब स्पेसेस हैं बने हुए, मगर किसी खुदा ने किसी Quran में किसी बाइबल में जुपिटर के मून्स की बात नहीं की।
हाँ। हम्म।
आपके इस सोलर सिस्टम से निकलने में, इसकी ग्रेविटी से आज़ाद होने में सेवेंटी थाउजेंड ईयर्स लगेंगे। आप कहते हैं खुदा इंसान अशरफुल मखलूकात है, रसूल Allah रहमतुल आलमीन है, तमाम कायनात उनके लिए बनाई गई, जिसके लिए कायनात बनाई गई वो अरब के इलाके से कभी बाहर नहीं निकला, उसको ये नहीं पता था कि अमेरिका के नाम के भी कोई बर आज़म है, ऑस्ट्रेलिया भी कोई है, उधर भी कोई लोग रहते हैं, उसको पता ही नहीं था रहमतुल आलमीन जो कि जिसके ऊपर सारी दुनिया की वही आई, जो कि दुनिया का सबसे नॉलेजेबल आदमी था। अगर मुसलमानों से पूछे ना कि आइंस्टाइन के पास ज्यादा नॉलेज था या मोहम्मद रसूल Allah के पास, तो वो कहेंगे मोहम्मद रसूल Allah के पास। मगर हंसने की बात यह कि मोहम्मद रसूल Allah को यह भी नहीं पता था कि मशरिक और मगरिब जो हैं वो कोई हकीकी जगह नहीं है। वो कहता है रब्बुल मुशरिकीन और रब्बुल मगरबीन हैं, कौन सी मगरबें और कौन सी मशरिकें?
हाँ।
कोई मशरिक कोई मगरिब नहीं है। जमीन पे आप कहीं भी खड़े हो जाएं तो जिस एक तरफ आप देखें तो मशरिक होगी, दूसरी तरफ मगरिब होगी, ठीक है। जापान वालों के मशरिक में अमेरिका है, समझ गए, और उनके मगरिब में ये।
हम्म। हम्म।
अब आप बात अगली सोचें, अगर आप हमारे सोलर सिस्टम से मिल्की वे गैलेक्सी के सेंटर की तरफ जाना शुरू करें तो आपको पच्चीस हजार लाइट ईयर्स लगेंगे, ठीक है। कैसे? और ये जो मिल्की वे गैलेक्सी है ये हमारे ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स में 400 बिलियन गैलेक्सीज में से एक गैलेक्सी है, शायद 400 बिलियन भी शायद कम हो, आए दिन ये एस्टिमेट बदलता रहता है, ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि कायनात जो है वो रसूल Allah के लिए बनाई गई। देखें, किसी के लिए कोई तोहफा देते हैं ना, किसी के लिए कोई घर बनाते हैं तो उसको वो घर दिखाते भी हैं, उसको ये नहीं कहते हो मैंने तेरे लिए अमेरिका में घर बना दिया, बस ठीक है तू पूरी जिंदगी ना देख, कोई बात नहीं। तो रसूल Allah के लिए अगर ये घर बना है ना, ये कायनात, तो रसूल Allah ने तो कभी देखी ही नहीं है, ठीक है। अगर आपके लिए बनी है ना इंसान अशरफुल मखलूकात, और इसके लिए ये कायनात बनी है, तो भाई ये तो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी वाले आए हैं जिनको अब थोड़ा बहुत पता है कि ये कितनी बड़ी है। तो वो जब पिछले गुजर गए हैं अशरफुल मखलूकात, उनको तो यही नहीं पता था कि ये जो घर हमारे लिए बना है ये गोल भी है। ये तो बात ऐसे ही है कि आपके लिए एक मकान बना दिया और आपको पता ही नहीं है कि उसमें बाथरूम भी है, ठीक है।
ओके।
तो चलें, बातें <laughs> ठीक हो गई हैं यार, बस करो अब, क्या करोगे आप, कितनी और बातें करोगे, फिर किसी दिन आ जाइएगा यार, ठीक है।
आप ये जितनी अच्छा, सही है, सही है, मैं और टाइम नहीं लेता फिर। लेकिन मेरे एक और क्वेश्चन है, मैं अगली दफा डिस्कस करूंगा आपसे।
हाँ। चलो अभी कर लो, फिर मैं दे दूंगा आंसर।
मैं, मैं मेरा ये चीज है, आप काफी मसाइल हो सकते हैं Islam में, ओके, मैं उनको डिस्कस नहीं करना चाहता, लेकिन मैं ये बात कह रहा हूँ कि जो साइंटिफिक डेवलपमेंट है, for example Higgs boson particle है, या मतलब, मतलब प्लेनेटरी सोलर सिस्टम है, जो मर्जी है। उस वक्त के अरब लोगों पे जब Islam आया था, अगर उन्हें ये रसूल Allah बताते कि ये ये दुनिया में चीजें हैं, ये ये सब कुछ है, क्या वो यकीन करते? वो तो बिल्कुल नहीं यकीन करते वो लोग। वो तो कहते कि तुम ये कोई पागल है या कोई ऐसे बोल रहा है।
तो यार उनको कौन सा, उनको वैसे भी कौन सा पता था, उनको वैसे भी कौन सा पता था कि वाकई ज़ुल्करनैन कोई सूरज के उभरने और डूबने की जगह उन्होंने कौन सी देखी थी, उन्होंने वो भी मान लिया था, उन्होंने ये भी मान लेनी थी।
हाँ।
आपको तो आज पता होता ना, ठीक है ना, बात तो मैं आपकी कर रहा हूँ। अरबों को तो तुम ये कहते हैं कि ऊंट के मुंह से सारी दुनिया निकली है, तो उन्होंने वो भी मान लेना था, ठीक है। ये कोई बड़ी बात नहीं है, दुनिया में कई लोग ये मानते हैं कछुए के मुंह से सारी दुनिया निकली है, और इवन के तबरी ये कहता है कि मछली के ऊपर जमीन रखी हुई है, तो मानते थे ना, तबरी भी तो मानता था ना यार, तो अरब बदुओं ने भी मान लेना था, उनको मनवाना तबरी से आसान ही था, ठीक है। चलें सही है, फिर ये इन बातों पे हैरान ना हो, इन पे गौर करें और इन पे जरा अपना रैशनल वाला जो खिड़की है, दिमाग में एक ही खिड़की होती है रैशनलिज्म वाली, उसको कोशिश करें उसमें जो ढक्कन लगाया उसको थोड़ा सा खोल दें, कम से कम को थोड़ी सी हवा जाने दें।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, ये आपके पीछे ये ये बड़ा अच्छा। ये आपके पीछे जो आपके पीछे जो फनूस है बहुत खूबसूरत है। Allah हाफिज।
क्या मेरे को फानूस? चलें ठीक, देख लें अल्लाह की Allah की कुदरत है, बस आप ये दुआ ना करना कि मेरे ऊपर गिर जाए, ठीक है, चलें सही है, ठीक है, ओके बाय।
<laughs> आपके पीछे जो फनूस है। <laughs> नहीं, नहीं, नहीं। ओके, Allah हाफिज।
वो कह रहे थे जी आपके ऊपर जो फानूस है वो बड़ा खूबसूरत है, तो मैंने कहा शायद अब अगली दुआ ये करेंगे कि ये आपके ऊपर गिर जाए। <laughs>